होली के लिए हर बल गुलाल बनाकर महिला समुह मजबूत हो रही है। आज महिलाएं किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं हैं। महिलाएं आज हर क्षेत्र में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है। जी हां हम बात कर रहे हैं गर्याबन जिले के वनाचल में बसे मदनपुर गाव की बिहान से जुड़ी महिलाओं की जो होली में उप्योग करने के लिए हर्बल गुलाल तयार कर बेचने में जुटी है और अच्छा मुनाफ़ा भी कमा रही है ताकि केमिकल युक्त गुलाल से नुकसान न पहुंचे महिला समुह के इस पहल से ग्रामीनों के पहुच से दूर हर्बल गुलाल अब उनके ही बजट में आसानी से उपलब्ध होगा राश्ट्रिय ग्रामीन आजीविका मिशन बिहान के अंतरगत महिलाएं नए रचनात्मक कार्य कर रही है समुह की पलाश के फूल चुकंदर धनिया पत्ती गेंडे के फूल काटकर पीस रही इन महिलाओं को देखकर तो ऐसा लग रहा होगा कि ये किचन के लिए कोई सामान तयार कर रही है पर ऐसा नहीं है सब्सक्राइब को काटने पीसने की काम में लगी ये बहने मदनपुर के कि लिए किया जा रहा है ये हमर जो महिला है 20-25 पहिला हैं जे मिलके 12-12 दिन के अंतर अभी गुलाल हरबल गुलाल बनाए कोशिस में हावन अभी तक के लगभब कॉंटन एक कॉंटन तक के गुलाल बना चुके हैं जे में हमर डिमांड भी है मांग भी है उकर हिसाब से तय साथ में हमर जीला कार्या लए में भी बहुत अच्छा थे एमें और हम नहीं हम जिससे एफैड़ फूल है पलास के हुल है अधनिया है और चुकेडर है में एककर सब से हमनहां हरपल गुलाल बना था हमनहां दस-पंदर दिन होगे बना था जेमे से हमनहां प्लास के फोल से पिलल कलर बना था हम और पालगभाजी से sucks हिरे कलर है और चुकंडर से लाल गाचरी कलर में बना था corresponding 25 तें महिला दिदी मन homepage is having a new reaction के बना के बना पार्केट में कर चले निवे पिछले साल भी हमन बना रहे हैं वहीं जिले के कलेक्टर दीपक अगरवाल ने कहा कि महिला समुह द्वारा बनाए जा रहे हर्बल गुलाल एक अच्छी पहल है केमिकल युक्त गुलाल के इस्तमाल से इंफेक्शन का खत्रा बना रहता है महिला समुह को जो भी संभव मदद चाहिए वो जिला प्रशासन करने को तयार है साथ ही लोगों से भी अपील है कि ज्यादा से ज्यादा हर्बल गुलाल का उसे किया जाए ताकि स्किन फ्रेंडली क साथ साथ परियरावन फ्रेंडली भी रहे है जो भी हर्बल गुलाल है बनाए जा रहा है वो बहुत अच्छी पहल है चोंकि केमिकल युक्त गुलाल जो यूज करते हैं उससे लोगों को बहुत दिक्कतें भी होती है तो उनको जो भी संभव सहायता है वो जिला प्रसासन कराई जा रही है और साथ ही लोगों से भी अपील की जा रही है कि जादर जादर हर्बल गुलाल का यूज करें ताकि जो महिला इसकार में लगी है उनको रोजगार भी मिले और लोगों को एक अच्छा हर्बल युक्त गुलाल भी मिले जो की स्किन फ्रेंडली है पर्याव आपड़ीन